तो दोस्तों मैंने अभी तक आपको संग्यानात्मक विकास ने कादेविदी बताई कि उसकी कादेविदी किस तरह से है, किस तरह से इसको डिवाइड क्या गया है और किस से हम क्या समझते हैं अब हम अवस्थाओं के बारे में जा रहेंगे जो प्याजे जी ने अवस्थाओं बताई है, उन्होंने संग्यानात्मक विकास की चार अवस्थाओं बताई है, किती चार अवस्थाओं तो उन्होंने अवस्थाएं जो बताई हैं वो अवस्थाएं किसी भी जाम की द्रिश्टी कोर्ट से बहुत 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 ही मातपोर्ण है तीचर रिलेटेज कोई भी जाम होगा उससे कुस्टन 100% आने ही होते हैं तो देखते हैं, उन्होंने चार अवस्थाओं के बारे में बताया, पहला है संबेदी गामक अवस्था, यह इसका जो एज होता है, जीरो तो देवर्ड, इसके बहुती है, किस अवस्था की एज क्या है, यह भी आपको बड़े अच्छे से बेखता है, और इसको अच्छे से अपने चीमार में बैठा लेला है, तो जो गामक अभर्च क होती है, इसकी आयव जो है, वो जन्म से लेके साथ वर्ष तक होती है, लेकिन इसको दो भावों में डिवाइड के आपया श्था की पहला है आपका, Qूर्व प्रत्यात्मक काल, और दूसरा है, आप भरज्यो मे तो पूर्ण प्रत्यात्मक काल जो है ये दो वर्ष से लेके चार वर्ष तक की आई होती है और जो आन्प्रंट काल है वो चार वर्ष से लेके साथ वर्ष तक की आई होती है तो देखें तीस्ती आवस्ता, ये जो होती है, शाथ वर्षत लेके, ग्यारा वर्षत की आउंख की अवस्ता को मूर्षत संक्रियात्म कावस्ता बोलते हैं और आपकी चोती आउंख को इनाले को अराम से समधेंगे कि नवस्थाओं में क्या होता है आप थोड़ा साप नवश्पन याद करेंगे तो आई हो यह आपको समझने में बहुत ही आसानी होगी यह अपने आज पास अगर आपके घर में कोई बच्चा है उसको देखिए उसको समझिए उसकी सायो में क्या कर रहा है इन सब चीजों को को रिलेट करके आप इसको समझेंगे तो 50% से ज्यादा बाते तो आप अपने घर से ही सीख जाएंगे और बाकी के 50% यह आपको यहां बता देती हूँ तो पहला आपड़ जो है संवेदी इगामक अवस्था को बोलते हैं sensory motor stage लगाना संवेदी मून प्रबित्यों के मादध्यम से सीखना इस अवस्था में बच्चे जो हमारी ज्ञानेंद्रिया होती है और जो हमारी कर्मेंद्रियां होती है उससे सीखते हैं ज्ञानेंद्रि होती हैं आग, कान, नाग, तवचा और जीवा और हमारी कर्मेंद्रिया दो होती हैं हाथ और पैर तो बच्चे शुरू में बोलत पाते नहीं हैं अपने हाव बहुत करने के लिए उनको ग्यानेंद्रियों के आशकता होती है जैसे अगर उनके मुह में कुछ चला गया है तो बताने ही पाएंगे, हम मुह दिखाएंगे अपना मतलब आखर करके ऐसे भी कुछ बताएंगे तो हमें समझ में आएगा इसमें क्या होता है कि चूसना, कोई चीज पकड़ना ये सब क्रियां इसमें सामिल होते हैं हाथ पाउं के माध्यमते, कोई चीज प्रदर्शन करना, खुष होने पे हाथ पर पटकना, बहुत ही चीज़े होते हैं, आप बच्चों को देखेंगे तो बहुत ही चीज आपके समझ में आएंगी, तो इससे होता है, और क्या होता है कि इस सवस्था में बच्चों का थोड़ा थोड़ा भासा विकास होने रखता है, बहुत थोड जाते हैं तो उनके भासा का थोड़ा थोड़ा सा विकास तो इस संभीदी गामा कवस्ता में होने होता है और क्या होता है इस सवस्ता के एक बुड़ ये भी है कि इस सवस्ता में बच्चे प्रकास के प्रती बहुत सचेत होते हैं इसका क्या मतलब होता है कि अगर कोई बच्चा है उसके हाँ पर आग कोई लाइट बहुत तेज लाइट या टार्च का प्रकास जालेंगे तो वह अजीब सा बहुत चौप जाती है तो वह क्या होते हैं प्रकास के प्रति सचेथ होते हैं और इस कवस्था का के एक सबसे इंपोर्टेंट बात यह है कि जो बहुत सारे एक पूछा गया है कि वस्तुस्थाइक्तो का गुड नियुकर को मतलब क्या हुआ अगर हमने बच्चों को कोई चीज दिखाया, आज कल के बच्चे मोबाईल के बहुत बच्चों को मोबाईल दिखाया, तो वो कढ़ी न कढ़ी उनके दिमाग में अस्थाई हो गया है अगो दुबारा से उसमें कोई चीज मोबाइल देखेंगे तो मून के दिमाग में वस्तु स्थाइब तो है तो वो मोबाइल को लेने की कोशिश करेंगे उसे पकड़ने की कोशिश करेंगे तो ये है वस्तु स्थाइब को संब्यति कामक वस्था में एक वर्ड पूछा जाता है इस्कीमा इस्कीमा क्या होता है? ये डारेक्ट कुछ्टन भी पूछा गया है अब लाफ्टियर टैट के पेपर में चीज़ दिज़े पूछा गया था कि इस्कीमा का संबंद पुछ से उसके कई चीज़े दिये कहे थे ज्ञान से, बोध से, इस्मृति से, चिंतन से तो इस्कीमा का जो संबंद होता है वो ज्ञान से होता है मतलब क्या होता है कि बच्चों के दिमाख में जो गौधिन क्रियाओं के माध्यम से जो जानकारी, जो ज्ञान तस्कुटित होता है, उसी को स्किमा बोलते हैं। स्किमा इसको आप ध्यान रखिएगा, बिलकुल नहीं भूलिएगा, क्योंकि यह जो है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक, अब हम चलते हैं दूसरी स्केश की तरफ, जिसको बोलते हैं पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, ठीकॉंसेक्शुल स्टेश, यह जो है, दो से साथ सालोगत की अवस्था होती है, इस अवस्था में बहुत सारी चीज़े होती है, सीखने के लिए यह अवस्था बहुत के साथ खेलना सुरू कर देते हैं, फिर उनमें भासा का विकास होने लगता है, ठीक, यह अवस्था जो होती है, पूर्व संत्यात्मक अवस्था इसको अनुपरण की अवस्था भी बोलते हैं, हम सुरुआत में जो कुछ बोलते हैं, बच्चे हमसे देखते हैं और फिर उ हो चीज उनके हैबिट में आ जाती है, और वो खुद बोलने लगते हैं, इससे सुरू में हम बच्चों को सिखाते हैं, कि एपल मिन से, बच्चों ने पढ़ा एपल मिन से, छोटे बच्चे हैं तो भी अनुपरण के माद्याम से सिखते हैं, फिर दीरे दीरे वो इसको सजीवता का मतलब यह होता है कि वो निर्जीव अस्तुओं में भी सजीवता का बुर देखते हैं, जैसे बच्चे बुड़्े बुड्यों से खेलते हैं, बहुत पतंद्र उनको खेला, तो जब वो खेलते हैं उसमें रोल प्ले करते हैं, बुड़्ा को कुछ बना दिया, जैसे में इसे बुखालो करा हैं, इसकी साधी करानी हैं, तो मतलब सजीवता के जू लक्षड होते हैं वो इसमें दिखाएड होता है, फिर इसका अगला हुड़् क्या है, कि इस एज में बच्चे जू है एगो-सेंत्रिजमू होते हैं, एगो-सेंत्रिजमू यह most important है, इगो सेंट्रिजम इसको बोलते हैं अहम केंद्रिता इगो सेंट्रिजम का मतलब होता है बच्चों को लगता है कि ये पूरी दुनिया मेरे इर्द गेर देही है जो हूँ मैं हूँ मतलब को अपने आपको सबसे इंपोर्टन समझता है सबसे इंपोर्टन वही समझता है ख़ड़ा सा डाट तो उसका इगो हट हो जाता है उसको बहुत उप होता है इसमें बच्चों के अंदर इगो सेंट्रिम की भावना जो है वो बहुत उप्शित होता है फिर अगला क्या है अगला होता है कि इस सवस्था में बच्चे जो है इनको भी खिलोना अच्छा लगेगा और ये भी खिलोने से तुसरेंगे उन्हीं लगता है कि जिस तरह से मैं करता हूँ उस तरह से ये भी करेंगे तो इसमें क्या होते है इसको फैर देज बोलते है तर्बी वी आयो बोलते हैं बच्चे जो है हर चीज के बारे में सुचते हैं फोज करते हैं तो इसको ऑरती आयो भी बोलते हैं तो ये संक्रियात्मा कवस्था जो आप समझ गया है अब हम अबला देख के हैं मूड़् तति जो यह होती है वो साथ से 11 बस होती है पहले तो सबसे important चीज़ मूर्थ से आप समझ गए हो जो हमें चीज़े दिख रही है जिसे ये marker मुझे दिख रही है तो मैं इसके बारे में सोच हो जिए मुझे mobile दिख रही है मैं mobile के बारे में सोच यो जो चीज़े दिखती रहती है मूर्थ का आस्छा यही होता है कि विजिवल थिंट जिन चीजों को हुँ देख सकते हैं हम उनके बारे में सोचना सुरू हो जाता है कि बच्चों में मूर्थ से तरह हो मूड चिंतन कब से शुरू हो जाता है तो यह 7-11 वट की अस्था में बच्चों में मूड चिंतन वह शुरू हो जाता है वह मूड चीजों के बारे में सोचने हैं इस उमर में बच्चों को जो है वो आयतन का ज्यान हो जाता है जैसे एक किलो रूई रखी गई हो और एक किलो लोहा रखा गया हो तो बच्चे इसमें डिफ्रेंस कर सकते हैं कि दोनों जो है बराबर हैं एक चीज में आपको बताना बोल गये थी पूर्व संक्रियात्म का अस्थ में बच्चों को ये डिफ्रेंस करना नहीं सेख पाते हैं अगर एक किलो रूई रखी गई है और एक किलो लोहा रखा जाए तो बच्चों को ये लगता है उन्हें आरोही और रोही क्यान हो जाता है, वो क्रम को चीजे से कम से ज़्यादा और ज़्यादा से कम की ओर लगा लेते हैं, तो यह भी सवस्था का बहुत ही अच्छा गुड़ है, और क्या होता है, एक बहुत important question यह पूछा जाता है, कि सबसे ज़्यादा गड़ती शंक्र सबसे ज़्यादा गड़ती शंक्रिया लेकिस अवस्था मेंश्था में सबसे ज़्यादा गड़ती शंक्रिया बच्चा करता है। तो आपका यह है, साज से ग्यारागट की अवस्ता जो है, इस अवस्ता में बच्चा जो है सबसे ज़्यादा गड़िशंप्रिया करता है, इसी में गड़िश को खंबनती जित्री भी बाते होती हैं, लगबग लगबग वो इसमें सीख जाता है, तो ये उमर जो है, ये आई जो है, वो गड़िशंप्रिया के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, और क्या है सवस्ता की विश्ता है, आपने देखा पही सीजे, पहले इसकी हां से कुश्चन पूछेगा, तो पहले इसमें आई पूछता है, फिर पूछता है, मूर चिंतन का प्सुरू होता है, तो वो इस समस्ता में मूर्ट संत्यात्मा कवस्ता में बच्चों में आ जाता है, बिल्यो मीता का तात्पर होता है, मन ही मन किसी चीज के बारे में सोचकर उसके बारे में जान लेना, मतलब हम मन में सोचे कि प्रित्वी गूर में, और हमने मन में उसको सरुशन निकाल लिया कि तो इस तरह से हम मन में सोचे और मन में उसको जान गए तो वही होता है घुलो मुईता का गुर्वी मोट संद्री आत्मा कवस्था में पाये जाता है आप ले इसके लाजeverर, ले चौछछा इसको बोलते हैं अमुर्ड़ संक्रियातुमा का वश्था वी जो है वो 11 वर्थ से लेके 15 वर्थत की अवस्था उते हैं बच्चों के 11 वर्थ से 15 वर्थत की अवस्था बैदे भी बहुत कठिन काल होता है डिodلاोर्टत की स्टार्टिंग होती हैं इसमें बच्चे बहुत दुछ में रहते हैं इसके बच्चों में अम् unforn बढ़न को से लेन fossat बच्चे को लगता है कि हमें समाज में एक अच्छा स्थान में कोई घर में कारिक्रम हो रहा है हमारे बारे में सब्सक्राइब बताया जाए मतलब वो अपने से सारी चीज़े जोड़ता है अबर उसकी प्रसंसा हो रही है तो बहुत हो जाता है मेरा इंप्रॉटेंस बहुत बढ़ गया और कहीं किसी ने कुछ कह दिया तो बहुत ही जयादा फरास्मेंट का ठिकार हो जात बहुत सारी प्रॉब्लम, दबा और तनाओं की अवस्था इसे पहा जाता है, इससे इस्टेनली हाल में आपको बताया था, एडॉल्संस में कि ये दो है बच्चों के लिए बहुत बगाओं और तनाओं की अवस्था होती है, इसमें कुश्चन ये पूछा जाता है कि अमूर संक्रियात्मग में मोर्द चिंतन चुरू होता है और अमूर्द संक्रियात्मग में अमूर्द चिंतन चुरू होता है, ओके, इस अवस्था में क्या होता है कि बच्चे जो है वो समस्थ्या समाधान करने लगते हैं, पहले कोई समस्थ्या आती थी, तो परिवार जनों की, मित्रों की सहयता लेते हैं, अब क्या करते हैं, वे स्वेम पे किसी भी समझते का समाधान निकालने में सच्छम अपने आपको समझने लगते हैं, तो इस लिहाज से लिए अवच्छा जो है, वो इंकॉर्टेंट होती है, इस उमर में बच्चे जो हैं अंको का प्रियोग करने अंको के मात्यम से समझने लगते हैं, तो आपसे पूछा जाता है कि अंको के ज़रा बच्चे किस उमर में सिखते हैं, तो इस तरह से आप ने देखा कि इन चार अवस्थाओं को ये चार अवस्था हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, जिन प्याजने बहुत ही अच्छी इस तरह से इन सारे वस्थाओं के बारे में बताया है, और एक इंपॉर्टेंट चीज जो मैंने आपको बताया था कि इनका कहिना था कि बच्चों में पहले भासा का भी पास्था है, बच्चे पहले भासा सिखते हैं, उन्हें सुरुआत में हम अनुकरण के माध्यम से दे हो कि ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा, अगर अभी तक आपके हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप से रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए, क्योंकि ये आपको अच्छी से एक्जाम में नुम्बर दिलाएगा, आपको से जुड़े रहे हैं, और एक चैनल को अच्छी जानकानिया प्राप्त करते रहे हैं, थैंक्टू, थैंक्टू पर वाचिंग वीडियो,